अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में घंटी तो दबाना बिल्कुल भी नहीं भूलना।
Hello everyone, welcome to techno Ruhez. और कल मैंने आप लोगों से सवाल पूछा था कि जीएसटी से क्या आप खुश है या नहीं है, तो मुझे एक मिक्स्ड रिएक्शन आया है, यानी कि काफ़ी सारे लोग ने हाँ कहा, काफ़ी सारे लोगों ने नहीं कहा, लेकिन ज़्यादा यहाँ पे जो वो नहीं था, काफ़ी सारे लोग जो वो खुश नहीं थे। लगभग से 60% के आसपास लोग ने कहा वो जीएसटी से खुश नहीं है, लेकिन कुछ लोगों ने हाँ भी कहा और रीज़न भी काफ़ी अच्छे दिए। तो मुझे एक रिएक्शन मिल गया, पता चल गया कि कितने लोग खुश है, लेकिन ज़्यादा लोग यहाँ पे खुश नहीं है और यहाँ पे कम लोग यहाँ पे जो वो खुश है। तो ये मेरे हिसाब से काफ़ी सही रिएक्शन मुझे जो मिला है। अब यहाँ पे आज आप लोगों को इस तरह से डिफरेंट सवाल करता हूँ और बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है। हम सभी लोगों को पता है कि Xiaomi और Nokia दोनों एक ऐसे ब्रांड है, हालांकि Xiaomi को Nokia से कंपेयर नहीं कर सकते, लेकिन Xiaomi बहुत ही अच्छी फीचर्स देता है, Nokia भी उतने ही देता है। दोनों भी ऑफलाइन मार्केट में आ चुके हैं और दोनों के बीच जो वो इंडिया के अंदर में जो मिल रहे हैं, आप लोग जो वो Xiaomi prefer करते हैं या फिर जो वो Nokia prefer करते हैं, क्योंकि Nokia तो अभी फिलहाल के लिए जो वो वैल्यू नहीं दे रहा है वो फीचर के अंदर, यहाँ पे Xiaomi हमें जो वो बजट में सब कुछ दे रहा है। कमेंट करके बताइएगा कि Xiaomi या फिर Nokia, अगर आप रीज़न देना चाहते हैं तो रीज़न भी जो वो दे दीजिए। तो पहली खबर की बात करते हैं और आप लोगों को बता देते हैं कि Xiaomi का Mi Max 2 बताया जा रहा है कि इंडिया के अंदर 26 जुलाई को जो वो लॉन्च हो सकता है। यहाँ पे प्रीवियसली आप लोगों को मैंने बताया था कि Xiaomi अपना Mi 6 या फिर Mi Max 2 ये दोनों में से कोई भी एक स्मार्टफोन इंडिया के अंदर लेके आएगा। और फाइनली यहाँ पे कुछ हिंट आई है, Xiaomi के इंडिया हेड मनु जैन ने बताया है कि Mi Max 2 India के अंदर जो वो लॉन्च हो सकता है, जो कि डेट भी यहाँ पे सामने आई है और 26 जुलाई को बताया जा रहा है कि ये फोन जो वो आ सकता है। तो काफी सारे लोग जो Mi Max 2 का अगर वेट कर रहे हैं तो आप लोगों को बता रहे थे कि ये फोन अपने प्राइस के हिसाब से काफी अच्छा है। अगर आप चाहते हैं तो ये फोन 26 जुलाई को इंडिया में आएगा, आप यहाँ पे ये फोन जाके जो वो परचेस कर सकते हैं। और साथ में एक और खबर जो वो Xiaomi की तरफ से आ रही है, बताया जा रहा है कि Xiaomi अपने Redmi Note 5 जो वो चाइना के अंदर बहुत जल्दी जो वो लॉन्च कर सकता है। हम सभी लोगों को पता है कि Xiaomi Redmi Note 4 ने बहुत ही ज्यादा धूम मचाई, लेकिन यहाँ पे Redmi Note 5 कुछ नई चीजें हमारे लिए इस बार जो वो लेके आ रहा है। यहाँ पे बताया जा रहा है कि Xiaomi का Redmi Note 5 इसके अंदर में जो Snapdragon का 630 का जो प्रोसेसर देखने को मिलने वाला है, साथ में जो फिंगरप्रिंट स्कैनर की जो प्लेसमेंट रियर साइड में जो प्रीवियसली फोन्स में देखने को मिल रही थी, अब यहाँ पे बताया जा रहा है कि होम बटन के अंदर जो फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिलने वाली है। यहाँ पे इसके अंदर जो MIUI 9 होगा, Android 7 out of the box होगा और यहाँ पे वही सेम स्क्रीन साइज होगी, सेम रेजोल्यूशन होगा। और इसके अंदर बताया जा रहा है कि आपको एक 4GB RAM और 128GB वाला वेरिएंट भी जो देखने को मिल सकता है, जो प्रीवियसली में Xiaomi Redmi के डिवाइसेस के अंदर, Note 4 के डिवाइसेस के अंदर में जो 64GB तक का स्टोरेज मिलता था। मेरे हिसाब से बहुत अच्छी इंप्रूवमेंट्स लेके आ रहे हैं। ये फोन पहले चाइना में लॉन्च होगा, उसके बाद ही हमें स्मार्टफोन जो इंडिया के अंदर देखने को मिल सकता है। तो जियो की तरफ से खबर आ रही है और आप लोगों को बता रहे हो हम सभी लोगों को पता है कि जियो का फीचर फोन बहुत जल्दी आने वाला है, यानी कि ये फोन ने बहुत ज्यादा वेट करा है और लाइफ की ब्रांडिंग के साथ में स्मार्टफोन जो देखने को मिल सकता है। यहाँ पे ये जो फोन है इसकी स्पेसिफिकेशंस काफी एक्सेप्टेबल है, लेकिन प्रीवियसली रूमर आ रहे थे कि 1000 और 1500 रुपए के आसपास स्मार्टफोन की फीचर फोन की प्राइस होगी, लेकिन अभी यहाँ पे बताया जा रहा है कि ऐसा कुछ भी नहीं है। बताया जा रहा है कि दो फीचर फोन वो लाने वाला, एक आपको 1700 रुपए के और 1800 रुपए की मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट जियो को पड़ रही है, लेकिन हमें बताया जा रहा है कि 2400 रुपए के आसपास ये Feature Phone जो वो शुरुआत होगी।
यानी कि इसकी जो प्राइसिंग होगी वो 2500 रुपये से आसपास स्टार्ट होगी और हो सकता है 3000 रुपये तक का जाएगी। लेकिन यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि क्वालकॉम का 205 के चिपसेट के साथ में एक फीचर फोन इसमें जो देखने को मिलेगा और एक यहाँ पे जो स्पीड ट्रम के प्रोसेसर के साथ में होगा। मेरे हिसाब से जो क्वालकॉम का 205 वाला चिपसेट वाला जो है वो फीचर फोन के लिए बनाया गया है, जहाँ पे हमें वाईफाई का सपोर्ट मिलेगा और उसके अंदर आप पोर्टेबल हॉटस्पॉट वगैरह भी जो वो कर सकते हैं। तो मेरे हिसाब से एक बहुत ही अच्छी चीज़ आपको मिलेगी, वो एक्सेप्टेबल उस प्राइस में। लेकिन हमें ये एक्चुअली जीएसटी की वजह से हुआ है, अभी यहाँ पे कुछ क्लियर नहीं हुआ है। लेकिन यहाँ पे प्रीवियसली बताया जा रहा है कि 1000 और 1500 रुपये का होगा। अभी यहाँ पे 2000 से और 3000 रुपये के बीच में हमें जो जियो का लाइफ का फीचर फोन जो है देखने को मिल सकता है। तो Karbonn ने फाइनली अपना, जी हाँ फाइनली कहूंगा, क्योंकि Karbonn जब भी अपने स्मार्टफोन लॉन्च करता है तो बहुत ही बड़ी बड़ी बातें करता है। और इस बार जो Karbonn ने स्मार्टफोन लॉन्च किया, Karbonn K9 कवच करके 4G smartphone है, जिसके अंदर आपको जो इंटीग्रेटेड UPI system मिलता है, यानी कि आप भीम एप्लीकेशन आपको पहले से मिलता है, साथ में फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है। तो यानी कि आप जैसे कि हमें पता है कि डिजिटल ट्रांजैक्शन हम करते हैं और वो बायोमेट्रिक चीज़ें आपको मिलती है, कुछ इस तरीके के इंटीग्रेशन चीज़ों के साथ में स्मार्टफोन आपको मिलता है। बस जी हाँ, 5300 रुपये की इस फोन की प्राइस है। आपको इसके अंदर 5 इंच की HD की डिस्प्ले मिलती है, 1.1 या 2 गीगाहर्ट्ज़ का आपको अननोन का कोड ग्रुप प्रोसेसर मिलता है, 1 GB की आपको रैम मिलती है, 8 GB की आपको स्टोरेज मिलती है, 5 मेगापिक्सल का रियर, 5 मेगापिक्सल सेल्फी और 2300 mAh की आपको जो है बैटरी मिलती है। मैं और कुछ नहीं कह सकता हूँ, मेरा स्पिनर अभी मुझे मिल नहीं रहा है, वरना आपको पता है कि हम स्पिनर के साथ में क्या करते हैं और उसके बाद क्या करते हैं। तो मिंग चिंग को की तरफ से, जी हाँ मिंग चिंग को ये वो है जो आईफोन्स के हमेशा से जो लीक देते हैं वो एक्यूरेट होते हैं, यानी कि 100% जो वो सही होते हैं। जी हाँ, मिंग चिंग को एक ऐसे एक लीकर है जो भी आईफोन से रिलेटेड वो पहले लीक करते थे वो सारे के सारे जो वो ट्रू होती थी, ये भी मुझे अभी पता चला। यहाँ पे बताया जा रहा है कि आईफोन 8 जो अपकमिंग आने वाला उसके अंदर हमें जो वो फ्रंट के अंदर ऑप्टिकल फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को नहीं मिलेगा, जो कि फिंगरप्रिंट स्कैनर होगा वो रियर साइड में जाएगा और साथ में हमें फेशियल 3D recognition जो वो फीचर देखने को मिलने वाला है। यानी कि जो ऑप्टिकल फिंगरप्रिंट स्कैनर होगा उसकी जगह पे आपको फेशियल 3D recognition का सिस्टम जो वो देखने को मिलने वाला है, जो मिंग चिंग को ने यहाँ पे जो क्लियर किया है। और देख लेते हैं कि ये कितने हद तक का सही है, लेकिन मिंग चिंग को जो भी बात करते हैं वो सही करते हैं। यहाँ तक कि मैंने सारे रिसर्च करके मिंग चिंग को के छोड़ो। तो इंडिया की तरफ से जी हाँ, इंडिया की तरफ से खबर आ रही है और बताया जा रहा है कि इंडिया के अंदर बहुत जल्दी हमें जो वो Electric Car देखने को मिल सकती है। अब ये बहुत जल्दी मतलब यानी कि 2030 तक का, जब तक मैं कितने साल का हो जाऊंगा, 2027, 10 साल, 13, मतलब अभी मैं 28 साल का हूँ तो 38 और 41, जब तक मैं 41 साल का हो जाऊंगा तो शायद से मैं आप लोगों को Electric Car में दिखूंगा और उसके ऊपर भी मैं एक वीडियो बनाऊंगा अनबॉक्सिंग वाला। अनबॉक्सिंग तो नहीं कर सकते, आपको हैंड्स ऑन देने वाला हूँ। तो 2030 तक का बताया जा रहा है कि इंडिया के अंदर में जो Electric Car देखने को मिल सकती है, जो शायद से दूसरी कंट्रीज में हमें तो अभी से देखने को मिल रही है। लेकिन यहाँ पे बात यह कि जब Electric Car इंडिया के अंदर आएगी तो क्या ये Electric Car चल पाएगी या नहीं चल पाएगी, ये सवाल मैं आपको कल पूछूंगा, आज नहीं, आज पहले से आप लोगों को सवाल जो वो पूछ चुका हूँ। तो LG की तरफ से खबर आ रही है और आप लोगों देखो क्या है कि LG के लिए मैंने बहुत मुश्किल से ढूंढा हूँ, क्योंकि मुझे पता था LG है और आप लोगों को पता है कि LG कहाँ पे बैठा हुआ है। वो ढीठ कैटेगरी है हमारे 5 स्टॉल के अंदर जहाँ पे LG है। LG ने अपनी होम कंट्री मतलब साउथ कोरिया के अंदर एक अपना we pad करके वहाँ पे जो we pad यानी कि 4 पैड करके वहाँ पे लॉन्च कर दिया है, जो एक टैबलेट है जहाँ पे आपको 8 इंच की फुल HD की डिस्प्ले मिलती है, आपको 2 GB की रैम मिलती है, 32 GB की आपको स्टोरेज मिलती है, स्नैपड्रैगन का 435 का प्रोसेसर मिलता है, आपको 5 का रियर, 5 का सेल्फी और 3000 mAh की आपको उसके अंदर जो बैटरी मिलती है। ये टैबलेट आपको $305 के आसपास मिलता है, लगभग से 18 या मेरे ख्याल से 15,000 के आसपास आपको मिल जाता है। अब आप ये टैबलेट क्यों खरीदेंगे आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, तब तक मैं यहाँ पे इसको स्पिन करता हूँ। तो नोकिया की तरफ से खबर आ रही है और हम सभी लोगों को पता है कि अमेज़न पे जुलाई 14 से नोकिया 6 इंडिया के अंदर जो अवेलेबल हो जाएगा और आप जाके इसको जो वो परचेस कर सकते हैं अगर आपको करना है। लेकिन मैं आपको बिल्कुल भी ये फ़ोन रेकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि बहुत ही आउटडेटेड प्रोसेसर है और प्राइसिंग भी इसकी काफ़ी ज़्यादा ओवर प्राइस्ड है। अब यहाँ पे नोकिया का कॉपर करके एक वर्जन आ रहा है, यानी कि कलर आप देखेंगे जैसे कि इमेजेस में दिखाया जा रहा है कुछ इस तरीके के डिफरेंट कलर में नोकिया अपना नोकिया 6 का स्मार्टफोन भी लाने वाला है, जो सबसे पहले यूएस में जाएगा, उसके बाद हमें ये वर्जन भी जो इंडिया में देखने को मिलने वाला है। अब आप कितने भी डिफरेंट टाइप के कलर्स लाइए, हमें यहाँ पे चाहिए फीचर और यहाँ पे चाहिए बजट, क्योंकि नोकिया से एक्सपेक्टेशंस हमारी बहुत ज़्यादा थी लेकिन नोकिया ने वो एक्सपेक्टेशन पूरी नहीं किया। अब यहाँ पे उम्मीद करते हैं नोकिया 7, 8, 9 जब भी आएगा कुछ अच्छे स्पेसिफिकेशंस लाएगा और यहाँ पे बजट भी अच्छे लाएगा ताकि वो नोकिया OnePlus 5 और सैमसंग जैसे स्मार्टफोन के साथ में जो वो कम्पीट कर सके। सैमसंग गैलेक्सी S8 और Samsung Galaxy S8 Plus smartphone of the year हम ऐसे ही कहेंगे क्योंकि इसको जो अवार्ड मिल चुका है। और ये स्मार्टफोन मैं पहले भी आपसे कहा था कि एक ऑलराउंडर स्मार्टफोन है जो बहुत ही अच्छे स्मार्टफोन चल रहे हैं। यहाँ पे बता दे रहे कि सैमसंग अपना सैमसंग गैलेक्सी S8 mini करके एक स्मार्टफोन जो बहुत जल्दी लॉन्च कर सकता है, जो इन दोनों स्मार्टफोन का एक डाउनग्रेडेड और एक लाइटर वर्जन होगा। यहाँ पे सैमसंग गैलेक्सी S8 mini में बताया जा रहा है कि 4.7 इंच की आपको डिस्प्ले मिलेगी, लेकिन खासियत इस फोन की ये होगी कि यहाँ पे इसके अंदर आपको 5.3 इंच की एक इन्फिनिटी डिस्प्ले मिलेगी जो हमें सैमसंग S8 और S8 Plus में जो वो देखने को मिलती है। यहाँ पे इस फोन के अंदर में बताया जा रहा है कि आपको स्नैपड्रैगन का 821 का प्रोसेसर होगा, 4 GB की रैम होगी, आपको 32 GB की स्टोरेज होगी और 12 मेगापिक्सल का आपको सिंगल आपको जो रियर फेसिंग कैमरा देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे मेरे हिसाब से ये जो स्मार्टफोन होगा ये इन दोनों का लाइटर वर्जन होगा। और प्राइसिंग की बात करें तो 30 से 35 हजार रुपए के आसपास स्मार्टफोन जो वो हो सकता है। तो बहुत जल्दी स्मार्टफोन पहले चाइना में लॉन्च होगा, उसके बाद हमें स्मार्टफोन जो इंडिया में देखने को मिल सकता है। गूगल की तरफ से खबर आ रही है और बताया जा रहा है कि गूगल अपना प्ले स्टोर का 8.0 का अपडेट लेके आ रहा है, जहां पे हम सभी लोगों को पता है कि जब भी हमें कोई एप्लीकेशन अपडेट करना पड़ता था हम हमारे my app के सेक्शन में जाते थे, वहां पे अपडेट के सेक्शन में जाएगा तो आप लोगों को हर एप्लीकेशन को ओपन करना पड़ता है और बार बार देखना पड़ता था कि कौन सा अपडेट यहाँ पे नया आया है। लेकिन यहाँ पे इस अपडेट के अंदर आपको वहीं पे जो आप क्लिक करेंगे तो आपको पता चल जाएगा उसी के नीचे में कि कौन सा वर्जन का कौन सा अपडेट आया, अपडेट करने लायक है नहीं है, यहाँ पे आप जो वो डिसाइड कर सकते हैं। यानी कि आपका टाइम यहाँ पे जो वो काफी सेव होगा। जैसे कि आप ये इमेजेस देख सकते हैं, कुछ इस तरीके की चीजें आप गूगल के नए वर्जन 8.0 के अंदर जो वो कर सकते हैं। तो जब ये आएगा आप लोगों को जरूर से जो वो बता देंगे। तो आज की टेक न्यूज यहीं पे खत्म होती है। उम्मीद करता हूं आपको आज की टेक न्यूज पसंद आएगी। अगर आपको पसंद आती है तो जरूर से इस वीडियो को लाइक करिए। मैं ऐसे आप लोगों के लिए डेली टेक न्यूज लाता रहूंगा, आप लोगों को ऐसे ही अपडेट करता रहूंगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक नए वीडियो के साथ। Till then have a great day and always keep smiling.